आज हम लोग करेंगे namehero का डिटेल्ड review 2022 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं web hosting के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग testing करने वाले हैं namehero के बारे में। काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी मेरे पास इसके बारे में कि इस होस्टिंग के बारे में आप बताओ, तो मैंने इसको ब्लैक फ्राइडे पे लिया था और तब से लेके यहाँ पर मैं इसकी testing कर रहा हूँ। तो ऑलमोस्ट मुझे यहाँ पे तीन महीने हो चुके हैं। तो आज हम लोग इसका डिटेल review करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं namehero कंपनी से। ये एस्टैब्लिश्ड हुई थी 2015 में। इनके अबाउट अस पेज में डेटा सेंटर्स के बारे में बताया है। यूरोप में एक है, बाकी सारे यूएस में है और ज़्यादा इन्होंने यहाँ पे बताया नहीं अपनी टीम के बारे में, सिर्फ लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ही दी है। testing पैरामीटर्स के बारे में बात करूँ तो जो मेरे पास namehero का प्लान है वो है plus cloud वाला प्लान। इस पे मैंने अपनी वाली वेबसाइट होस्ट करके रखी है K P N S test dot I C U. ये ओशन डब्ल्यू पी थीम के ऊपर बेस्ड है, एलिमेंट और टेम्पलेट का यूज़ किया है and light speed cache plugin का यूज़ किया गया है डिफॉल्ट सेटिंग्स के ऊपर। अब user interface के बारे में बात करूँ तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे लॉगिन करोगे आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा एंड जो भी आपके प्लान्स है वो यहाँ पर लिस्ट हो जाएंगे। जैसे ही मैं इस प्लान के ऊपर क्लिक करूँगा हम लोग इसको एक्सेस कर पाएंगे। और सी पैनल पे लॉगिन करने के लिए डायरेक्टली यहाँ पे बटन दिया गया है, वेब मेल है, अपग्रेड डाउनलोड का ऑप्शन है, कैंसिलेशन है एंड एस एस एल इसमें ऑटोमेटिकली इंस्टॉल्ड हो जाता है और यहाँ पर आपको सी पैनल देखने को मिल जाता है। ये रहा हमारा सी पैनल। वर्जन की बात करूँ तो यहाँ पर हमें सी पैनल का वर्जन 100 बिल्ड 9 देखने को मिल जाता है। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम के बारे में बात करूँ तो यूएस में SRT कम है, मुंबई आते आते थोड़ा बढ़ बढ़ जाता है क्योंकि यहाँ पर सर्वर्स हमारे यूएस के हैं। स्पीड के बारे में बात करूँ तो जब मैंने इसको न्यूयॉर्क से टेस्ट किया तो जो मुझे स्पीड मिली वो काफ़ी अच्छी थी, सेवन फोर्टी एम एस के अंडर ही मुझे स्पीड देखने को मिली है, which is good considering light speed cache plugin का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के ऊपर। और जब मैंने इसको india से टेस्ट किया तो india से मुझे काफ़ी ज़्यादा स्पीड्स मिली है अराउंड 4.8 सेकेंड्स की, क्योंकि मेरे जो सर्वर्स है वो यूएस में है और यहाँ पर कोई भी C D N by default activated नहीं है। uptime के बारे में बात करूँ तो मैं इसका यहाँ पे uptime चेक कर रहा हूँ ऑलमोस्ट 79 डेज से। अभी डिटेल्ड uptime आपको मेरे ब्लॉग के ऊपर मिल जाएगा, मैं उसको हर महीने अपडेट करता रहूँगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अराउंड यहाँ पर अभी फ़िलहाल है मेरा 99.98% जो कि काफ़ी अच्छा है और लास्ट 30 डेज़ का भी 99.99% है, which is again very good. Her 30 second पे यहाँ पर इसका uptime चेक हो रहा है, तो uptime पे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं मिली है मुझे। load test के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर मैंने 50 वर्चुअल यूज़र्स भेजे देखने को कि ये लोड कैसे हैंडल करेगा। ये मैंने भेजे यूएस से एंड यहाँ पर अराउंड साढ़े आठ हज़ार रिक्वेस्ट करी गई और जो रिस्पॉन्स टाइम था वो काफ़ी कम था। पीक रिक्वेस्ट भी इसने अच्छे से यहाँ पर हैंडल करी है, 47 तक गई है। तो load test में कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, सिवाय बीच बीच में थोड़े बहुत स्पाइक्स हुए, जैसे 95 एम एस था एकदम से 442 550 सिक्स चला गया। तो ये थोड़ा सा एक यहाँ पे ड्रॉबैक है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेजर नहीं है। वो एक सेकंड के लिए गया था एंड then वापस आ गया था और वर्चुअल यूज़र्स यहाँ पे इंक्रीज़ होते गए। तो बस बीच में यहाँ पे थोड़े बहुत स्पाइक्स हैं, दैट इज़ इट. ठीक है, शेयर्ड होस्टिंग में इतना चलता है। और बाकी इसने कोई भी रिक्वेस्ट फेल नहीं करी है, पीक रिक्वेस्ट भी अच्छी गई है, तो load test इसने ओवरऑल अच्छे से पास किया है। अब अगर मैं कैशे प्लगइन की बात करूँ तो क्योंकि लाइट स्पीड सर्वर्स है तो लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का आप लोग यूज़ कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे इंस्टॉल नहीं आता है लाइट स्पीड कैशे प्लगइन, लेकिन आप लोग उसको इंस्टॉल कर सकते हो। डेटा सेंटर्स के बारे में बात करें तो यूएस और यूरोप के आपको डेटा सेंटर देखने को मिलते हैं, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से यूएस के डेटा सेंटर यहाँ पे ज़्यादा अच्छे हैं। प्लस जब हम लोग यहाँ पे यूएस यूरोप के लेते हैं तो यहाँ से एसएसडी स्टोरेज हो जाती है। यूएस पे यहाँ पर आपको एनवीएमई स्टोरेज भी देखने को मिलती है। तो यूएस के डेटा सेंटर थोड़े बेटर है। पहले इनके पास यूएस ही थे, रिसेंटली ये लोग यूरोप के लाए हैं, जो मेरे एक्सपीरियंस में इतने अच्छे नहीं है at present. Free domain name की बात करूं तो वो आपको तभी मिलेगा जब आप लोग टर्बो क्लाउड या बिजनेस क्लाउड का पैकेज लोगे तो। और इसमें भी फ्री डोमेन आपको तभी मिलेगा जब आप लोग इसको दो साल के लिए रजिस्टर करोगे तो। अगर एक साल के लिए ये वाला प्लान लोगे तो नहीं मिलेगा, अगर आप लोग टू ईयर्स के लिए लोगे तभी ये वाला आपको प्लान मिलेगा। प्रीव्यू यूआरएल के बारे में बात करूं कि अगर आपको अपनी वेबसाइट को टेस्ट करना है बिना डोमेन नेम के नेम सर्वर्स को चेंज किए हुए, तो उसका यहाँ पर कोई एज सच ऑप्शन नहीं मिलता है आपको। इन लोगों का कहना है कि आप लोग अपनी होस्ट फाइल्स को एडिट करो अगर आपको अपनी वेबसाइट को प्रीव्यू करना है तो। एसएसएल के बारे में बात करूं तो आपको सभी प्लान्स के ऊपर एसएसएल देखने को मिल जाएगा, ऑटोमेटिकली इंस्टॉल्ड हो जाता है ये। सीडीएन की बात करूं तो क्लाउडफ्लेयर सीडीएन आपको देखने को मिल जाता है, उसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। backups के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक backup देखने को मिलता है और सिर्फ एक ही दिन के लिए वाला backup रहेगा, मतलब कल का मेरे पास backup रहेगा, उससे पहले वाले दिन का मेरे पास backup नहीं रहेगा। ये backup ऑटोमेटिकली हो जाता है, ऑफ सर्वर backup है तो अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ एक दिन का है। और अगर आपको एक दिन से ज़्यादा का backup चाहिए तो उसके लिए आपको डॉलर टू पर मंथ देना पड़ेगा, जिसमें आप लोग पाँच जी बी तक का backup रख सकते हो तीस दिन के लिए। और ये ड्रॉप माई साइट के थ्रू इनेबल किया जा सकता है, बट उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। और backup भी तभी ले पाएंगे जब आपके अकाउंट में एक लाख इनोड्स होंगे, उसके ऊपर नहीं। और बीस जी बी की डिस्क स्टोरेज होनी चाहिए, अगर उसके ऊपर है तो backups आपके वर्क नहीं करेंगे, एक दिन वाला backup भी यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। backup एक्सेस करने के लिए हमें सी पैनल पर आना है एंड then यहाँ पर आपको फाइल backups मिल जाएंगे, डेटाबेस backups मिल जाएंगे। इन दोनों को आपको मैनुअली रिस्टोर करना है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली दोनों चीज़ें रिस्टोर नहीं होगी। फॉर एग्जांपल ये रहे मेरे फाइल backups, तो अगर मुझे ये वाले backups को रिस्टोर करना है तो मैं जाऊँगा फाइल मैनेजर पे एंड then जो भी मुझे यहाँ पे फाइल्स को रिस्टोर करना रहेगा मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर रिस्टोर सिलेक्टेड। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर backup को काफ़ी इंप्रूव किया जा सकता है। support के बारे में बात करूँ तो लाइव चैट support इनका अच्छा था मेरे एक्सपीरियंस में, फास्ट भी था एंड इट वॉज डिसेंट. और जो मुझे इनका अच्छा लगा है वो इनका नॉलेज बेस। नॉलेज बेस में इन्होंने काफ़ी अच्छे से डिटेल में चीज़ें एक्सप्लेन करी है, तो जो मेरी मैक्सिमम क्वेरीज थी वो नॉलेज बेस के थ्रू ही सॉल्व हो गई थी। आईनोड काउंट की बात करी जाए तो आपको शेयर्ड होस्टिंग के ऊपर एक लाख तक की सॉफ्ट लिमिट मिलती है और ढाई लाख तक की हार्ड लिमिट है। मतलब जैसे ही हम लोग यहाँ पर एक लाख क्रॉस करेंगे आपके सी पैनल पे एक वार्निंग आ जाएगी कि एक लाख की आपने लिमिट क्रॉस कर ली है अपने आईनोड्स की। और ढाई लाख पे जैसे ही आप लोग क्रॉस करोगे तो यहाँ पर आपको अकाउंट को पॉज कर दिया जाएगा। तो मेरे हिसाब से काफ़ी कम है, थोड़ी ज़्यादा हो सकती थी, क्योंकि इतना मैं पे कर रहा हूँ तो बाकी होस्टिंग प्रोवाइडर्स यहाँ पे तीन लाख, पाँच लाख तक की प्रोवाइड कर रहे हैं और ये एक लाख तक में ही हमें यहाँ पे सॉफ्ट लिमिट दे रहा है। अब इससे पहले मैं pricing के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Namehero ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे support कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. अब अगर मैं इसके pricing के बारे में बात करूँ तो बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे मिल जाएगा go dot Kripesh Adwani dot com slash name hero. यहाँ पर आपको जो भी बेस्ट डिस्काउंट्स होंगे वो मिल जाएंगे। मैं अभी टीम से कांटेक्ट में हूँ उनकी, अगर मुझे कोई डिस्काउंट या कूपन कोड एक्स्ट्रा मिलता है तो वो ऑटोमेटिकली इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। और जो अभी इसकी करंट pricing है यहाँ पर आपको सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। plus cloud की यहाँ पर आपको डॉलर फाइव के अराउंड एट प्रेजेंट pricing देखने को मिल रही है। टर्बो क्लाउड पर भी सेवन पॉइंट नाइन एट की pricing है पर मंथ। वन ईयर और थ्री ईयर की pricing पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, माइनर सा डिफरेंस है, इतना तो ठीक है। और backup के लिए यहाँ पर आपको एड ऑन आ जाता है कि अगर आपको एक्स्ट्रा backup चाहिए तो एक्स्ट्रा के लिए पे करो। एंड then और भी यहाँ पे कुछ backups आ जाते हैं ईमेल के लिए, सिक्योरिटी के लिए और एस एस एल के लिए। तो फिलहाल हमें ये सब नहीं सिलेक्ट करने हैं। देन ये रही इसकी तीन साल की pricing. डिस्काउंट कूपन कोड अगर मुझे कुछ नया मिलेगा तो मैं आपको बता दूंगा। पेमेंट ऑप्शन के बारे में बात करूँ तो पेपाल है, क्रिप्टो के थ्रू आप लोग खरीद सकते हो, और स्ट्राइप है जिसमें क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है। तो बेसिकली इंटरनेशनल डेबिट या क्रेडिट कार्ड आपके चल जाएंगे स्ट्राइप के ऊपर। रिफंड पॉलिसी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको थर्टी डे की रिफंड पॉलिसी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको एक सेटअप फ़ी रहेगी वो कार्ड के मिलेगी जो कि शेयर्ड होस्टिंग के टाइम पर डॉलर नाइन के अराउंड रहेगी। माइग्रेशंस के बारे में बात करूं तो अगर आपके पास सी पैनल है तो यहाँ पर fifteen free C panel to C panel migrations आपको देखने को मिल जाएंगे शेयर्ड hosting प्लान के ऊपर। जैसे कि फास्ट कॉमेट में है, केमी क्लाउड पे है, वहाँ पे सी पैनल है। लेकिन अगर आपके पास सी पैनल नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर आप लोग होस्टिंगर पे हो या फिर क्लाउडवेज पर हो जहाँ पे सी पैनल का ऑप्शन ही नहीं है, तो फिर यहाँ पर आपको कोई माइग्रेशन सर्विस नहीं देखने को मिलेगी फॉर फ्री। इसके लिए यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा और ये जो पेमेंट रहेगी ये आवरली रेट पे बेस्ड रहेगी, जिसके लिए thirty five dollars per hour आपको देना पड़ेगा और एडिशनल आवर यहाँ पे डॉलर सेवेंटी फाइव का रहेगा। इससे सस्ता तो आपको अपवर्क के ऊपर मिल जाएगा। साइट बिल्डर के बारे में बात करूं तो साइट पैड साइट बिल्डर का यहाँ पे यूज़ किया गया है। सॉफ्टवेयर की बात करूं तो लाइट स्पीड सर्वर्स है, P H P eight point zero है, पर्ल है, पाइथन है। सिक्योरिटी में यहाँ पर आपको इम्यूनिफाई थ्री सिक्सटी मिल जाती है, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन मिल जाता है। Now before coming on to pros and cons, अगर अभी तक आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा, it really helps me a lot. Pros के बारे में बात करूं तो यहाँ पर आपको स्पीड काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, uptime इसकी अच्छी थी, लोड हैंडलिंग भी अच्छी थी और सी पैनल भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। कॉन्स के बारे में बात करूँ तो सिर्फ एक ही दिन का आपको backup देखने को मिलता है। सर्वर्स में सिर्फ यूएस और यूरोप के सर्वर हैं और जो आईनोड काउंट की लिमिट है वो भी काफ़ी कम है। Now coming on to the bottom line, in my opinion it is a decent option अगर आपकी मेनली ऑडियंस आ रही है यूएस या फिर यूरोप से। यूएस के सर्वर्स थोड़े बेटर हैं तो let's conclude it कि अगर आपकी ऑडियंस यूएस से आ रही है तो Namehero एक अच्छा, एक डिसेंट ऑप्शन हो सकता है consider करने के लिए। लेकिन कंसिडरिंग कि इनका जो backup है वो सिर्फ एक ही दिन का है, तो backup मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। या तो backup आप लोग कहीं सेपरेटली ले लो या फिर एक्स्ट्रा पे करो। एक्स्ट्रा पे करोगे तो इसकी pricing यहाँ पे थोड़ी बढ़ जाएगी। That is why I am not very impressed by it. ठीक है, अच्छा ऑप्शन है, लेकिन not the value for money that I am looking for. I node की लिमिट है, backup की लिमिट है, तो इसमें यहाँ पे थोड़ा इंप्रूवमेंट हो सकता है। लेकिन अगर आपको अच्छा support चाहिए, एक एस्टैब्लिश प्लेयर चाहिए यूएस ऑडियंस के लिए, तो फिर जा सकते हो। और backup के लिए थोड़ा अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है एक्स्ट्रा पे करने के लिए, तो definitely you can go with it. और जब इसके डिस्काउंट्स आते हैं, ब्लैक फ्राइडे पे इसके बहुत अच्छे डिस्काउंट्स हैं, तब this was actually worth it. अभी इतने डिस्काउंट्स नहीं हैं तो अभी इट्स अ डिसेंट ऑप्शन, लेकिन जब डिस्काउंट्स आते हैं तब it is actually worth it. But discount नहीं है तो I will say you can go with Fast Comet और केमी क्लाउड, मैं वो प्रेफर करूँगा over NameHero at present. So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.